नमस्कार दोस्तों, आज खास दोस्त के साथ एक मुलाकात है। यह दोस्त तीन अवतार वाली हैं। डॉक्टर मेदुसा।
हाय, नमस्कार।
डॉक्टर मेदुसा के तीन अवतार हैं। बहुत कम समय में इन्होंने तीन अवतार लिए हैं। आ, पहला, सबसे पहला जो अवतार जो आप लोगों तक पहुंचा होगा वह दुख दर्शन के जरिए पहुंचा होगा।
श्री narendra modi के अवतरण दिवस की सबको हार्दिक शुभकामनाएं।
फिर अध्यापक तो हैं ही, अंग्रेजी डंडा मार मार के पढ़ाती हैं, पॉलिटिकल अंग्रेजी, हिंदी अंग्रेजी, कुछ भी।
कॉन्टेक्स्ट और एग्जांपल देके समझाऊंगी क्योंकि this is your neighbourhood English teacher and my class is where current affairs meets English language. नमस्कार।
और उसके बाद जो नया अवतार है वो तो बहुत जबरदस्त है। ये हैं बिंदु शेरनी।
एनटीपीसी की हेल्पलाइन में आपका स्वागत है। मैं बिंदु शेरनी, आपको क्या मदद कर सकती हूँ?
हिंदू शेरनी नहीं, बिंदु शेरनी, ध्यान से। तो न्यूज़ क्लिक में आपका बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you, thank you so much.
तो ये जो आपने अवतार लिए हैं, आ, कितना मजा आ रहा है, कैसे अवतार ले लिए इतनी कम उम्र में आपने, वो भी तीन तीन।
एक्चुअली सम, समय और समाज ने इस तरह से मजबूर कर दिया uh, कि uh, ये अवतार लेने पड़ गए। और मैं खासकर कई जगह मैंने बोला भी ये चीज़, ये कई बारी बोला भी है कि मैं अपने जितने भी अवतार हैं उन सब चीज़ों के लिए, उन सारी अवतारों के लिए हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जो हैं श्री narendra modi, उनका धन्यवाद कहना चाहूँगी।
उनके भी अवतारों की चर्चा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि उनके अवतार आपको प्रभावित कर रहे थे?
या उनके तो बहुत सारे अवतार हैं, उन प्रेरित नहीं, मैं बहुत प्रेरित हुई हूँ उनसे, प्रभावित नहीं, बहुत प्रेरित हुई हूँ, क्योंकि उनके जितने अवतार हैं, उनके जितने अवतारों ने जो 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 ढाया है, जो ढाया है आ, हमारे समाज पे, हमारे देश पे, सोशल फैब्रिक पे, उसकी वजह से मुझे अंदर से एकदम एकदम ऐसे निकल आया, बहुत जोर से अवतार आया कि नहीं नहीं तुमको तो निकलना ही पड़ेगा।
गुल खिलाए हैं।
तो उस वजह से आ, हुआ, तो मैं उनको बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी।
तमाम भक्त बहुत खुश हो गए होंगे, यहाँ पर भी प्रेरणा स्रोत, शक्ति पुंज।
हाँ, नहीं, उनको आदत है, भक्तों को, भक्तों को, इन भक्तों को आदत है और उनके रिएक्शंस की भी मुझको अब आदत हो गई है, तो इसीलिए ठीक है, अगर वो लोग खुश भी हो रहे हैं और सरप्राइज भी हो रहे हैं तो होना ही चाहिए।
हम्म आ, बहुत कम महिलाएं और बहुत कम लड़कियां इस तरह से satire की दुनिया में हैं, व्यंग की दुनिया में कम दिखाई देती है, खासतौर से भारत में।
चलिए, अच्छा है।
तो ऐसे में आपका दुखदर्शन अवतार होना कैसे हुआ?
एक्चुअली भाषा जी, मुझे लगता है कि जो जब हम व्यंग की बात करते हैं तो महिलाएं जो है दिन भर में और अपनी ज़िंदगी में हर मोमेंट व्यंग में ही जीती हैं और व्यंग में ही रहती हैं। उनके कार, काम में अगर मान लीजिए वो आ, उनको ऑफिस करके आई हैं, पूरा दिन काम करके आई हैं, फिर भी वापस आके घर पे उनको सो कॉल्ड एक रोल निभाना पड़ रहा, पड़ रहा है, उसमें भी वो satire ढूंढती हैं, the work that they have been doing. I think वो इस इसीलिए उनका रोज़मर्रा उनकी लाइफ में satire है, तो इसलिए वो बाहर आके उनको satire करने की ना ज़रूरत उस तरीके से होती है, ना फिर ना उनके पास उतना समय है फर्स्ट ऑफ ऑल।
हम्म
और दूसरी बात यह है कि आज के समय में अगर मैं देखूं तो मुझे लगता है there are there have been a few names at least on social media जो जो व्यंग का काम कर रही है, रैंटिंग गोला एक है, गरिमा एक है, वो कर रही हैं।
जी। हम्म
ये लोग आ रहे हैं धीरे धीरे सोशल मीडिया के थ्रू ही व्यंग्य की दुनिया में।
हम्म
सो ये मुझे लगता है एक पॉजिटिव पॉजिटिव तरीका है और positive it's a positive direction in which they are moving.
जी, तो एक चीज़ तो आपने बताई कि मोदी जी से प्रेरणा मिली आपको अवतार की, आ, लेकिन अब थोड़ा सा मैं अगर आपसे पूछूं कि ये जो दुख दर्शन है, दूरदर्शन और दुख दर्शन, हाँ, क्योंकि आपकी जो उम्र है उसमें आपने दूरदर्शन का बहुत कम दुख झेला होगा, हाँ, और अभी जो अद्भुत मीडिया है, है ना, गोदी मीडिया कहिए, कॉरपोरेट मीडिया कहिए, या फिर अभी जो चौदह पंद्रह नाम आए हैं, चौदह नाम आए हैं, जी फोर्टी, तो ये जो दुखदर्शन है ये कॉन्सेप्ट कहाँ से आया और कैसे आपने, कैसे आप डील करती हैं दुखदर्शन से?
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ज़्यादा। हाँ। हाँ हाँ। जी फोर्टी। एक्चुअली दूरदर्शन का concept because you you have seen the format of Doordarshan right?
जी।
शांति से बस न्यूज़ डिलीवरी का काम हुआ करता था और मैं 90s की बच्ची रही हूँ, 90s में पली बड़ी हूँ, तो मैंने देखा है वो समय। और एक समय ऐसा भी था जब मैं खुद चाहती थी एक न्यूज़ रीडर बनना, एक not a journalist, because मुझे वो कॉन्सेप्ट तब पता नहीं था, but I wanted to become a news reader because इतनी शालीनता से वो लोग बातें कहते थे और and there was you know a fame, not just a fame but but a familiarity associated with these people जो हर शाम को नौ बजे सात बजे आपके घर आते थे, आप उनको देखते थे। हम लोग वेट करते थे कि शोभना जगदीश कब आएंगी या फिर uh, सुनील सुन सलमा सुल्तान कब आएंगे, सुनील टंडन, uh, हाँ सुनील टंडन कब आएंगे, बिकॉज सुनील टंडन की अंग्रेजी बहुत ज़्यादा, उनका डिक्शन बहुत क्लियर था, तो हम लोग सुन, बच्चे हम जब थे तब सुनते थे।
सलमा सुल्तान कब आएंगे? अपने अपने फूल के साथ।
Uh, तो उस वजह से वो उसका छाप तो हमेशा रहा ही है। एंड द डिफरेंस जो दूरदर्शन से डेविएट होके जो uh, आजकल की पर्टिकुलर ट्वेंटी ट्वेंटी फोर सेवन वाली मीडिया गई, इनफैक्ट मैं कहते भी हूँ कि हमारे समाज का पतन उस समय से शुरू हुआ जब से twenty four seven news channels की शुरुआत हुई, because you have so much time and you have to fill in fill in that time, that air time with news.
न्यूज़ चैनल शुरू है। ji.
तो आप एक समय में न्यूज़ क्रिएट करने लग गए न्यूज़ रिपोर्ट करने की जगह।
हम्म।
So because of that reason, तो उस समय उस वजह से जब दूरदर्शन का दिमाग में इसलिए आया क्योंकि I wanted to do like a comparison कि दोनों क्या करते हैं और किस तरह से दोनों अलग अलग हैं। बट फिर फिर मैंने देखा कि बहुत लोग हैं जो ऑलरेडी कंपैरिजन वाला काम कर रहे हैं, कंपैरिजन दिखा रहे हैं, मतलब गोदी मीडिया का वर्जन दिखा रहे हैं कि वो कैसे करते हैं क्या नहीं करते।
हम्म।
बट दूरदर्शन या पहले के नाइन्टीज़ का जो न्यूज़ रिपोर्टिंग था उसका विजन, उसका पोर्ट्रेयल था नहीं, वो भी हाँ वो भी क्या ही था, शान से आप करते हैं and plus you report the news.
मतलब वो भी क्या था, हाँ। बहुत शांत शांत से आप। हम्म।
आप कहीं पे उसमें आपका कहीं पे वो आपकी वॉइस मॉड्यूलेशन से भी नहीं पता चलता है।
हम्म। पिच नहीं होता है, मतलब ना अर्नब गोस्वामी आप बनते हैं ना बाकी टीवी चैनल्स के एंकर बनते हैं।
ऑल्सो लैंग्वेज का भी है ना कि जैसे आप रिपोर्टिंग करते समय आप जो लैंग्वेज यूज करते हैं that should be neutral language. आपको ये नहीं बहुत खतरनाक चीज हो गई, आप you don't say like that in ये
लेकिन आपका दुख दर्शन में तो न्यूट्रल लैंग्वेज तो नहीं है, उसमें तो भिगो भिगो के मारा है।
नहीं है बिल्कुल। <laughs> हाँ, तो इसीलिए क्योंकि but then I chose the delivery format, मुझे लगता है कि मैंने उनका दूरदर्शन का रखा है।
Because the delivery format I think does justice to the absolutely atrocious things that I am saying. तो उसका जो जक्स्टापोजिशन है कि इतने आराम से, इतनी शांति से, इतनी अट्रोशियस चीज आप कह देते हैं।
हम्म।
Uh, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे अभी अभी याद आया कि जो जी फोर्टीन जो सॉरी जी फोर्टीन बार बार मैं बोल देती हूँ, जो गोदी मीडिया के चौदह जर्नलिस्ट्स का मतलब <laughs> इनके शोज में नहीं जाएँगे, और जिससे वो बिल्कुल तिलमिलाए बौखलाए हुए हैं कि मतलब कैसे डेमोक्रेटिक इसका हनन हो रहा है।
जिनको इंडिया गठबंधन ने कहा है कि हम इनके शोज में नहीं जाएँ।
अब आप नौ साल से दस साल से आप खुद ही अपने शोज में डेमोक्रेटिक हनन क्या होता है ये डिस्प्ले कर रहे हैं, वो बात और है।
हम्म।
बट उसमें मैंने ये कहा था कि I I I used a sentence कि um, uh, किसी एक पर्टिकुलर संवाददाता के और किसी एक पर्टिकुलर एडिटर के घर में आपकी इनकी अदालत संपन्न हुई और उस अदालत में हर कोई अपने कोने कोने में छुपकर uh, क्यों किसी को वफा के बदले वफा नहीं मिलती, ये गाना सुनते हुए पकड़ा गया, तो uh, पाया गया।
हम्म।
तो and this is a very ridiculous image no, like to see all these.
hmm. मतलब आप बिल्कुल ऐसा कह रही थी जैसे अंजना ओम कश्यप को लेके बात चल रही थी सोशल मीडिया पे कि भाई उनको बहुत दुख है, इतनी सेवा के बाद भी चौदह में उनका नाम शुमार नहीं है।
बहुत दुख है। हाँ जी जी जी, जो चौदह में उनका नाम शुमार नहीं है और वो बहुत दुखी भी थी इस वजह से। आ, तो उनका एआई अवतार भी आ गया है।
हम्म।
बट एनीवे, तो इस it's it's a ridiculous image to have in your brain, but to have that delivered in a very शांत manner, I think that creates a more hilarious image.
हम्म।
और हँसी का कहना satire is that level of self awareness कि आप इतने, आपको पता है आपकी लाइफ में बहुत ट्रेजेडी है, लेकिन आप अब रोएँगे, हंसेंगे नहीं तो आप रोने लग जाएँगे।
<laughs> हम्म।
तो हमारी वो हालत हो चुकी है कि अभी हम हंसेंगे नहीं अपने आप पर तो हम रोते हुए नजर आएँगे, रोने रोने से कुछ होगा तो नहीं।
हम्म। हम्म। और फिर हेल्पलाइन, ये जो हेल्पलाइन है, दर्शकों को मैं बता दूँ कि जो हेल्पलाइन है ये भी अपने आप में बहुत दिलचस्प है, जो स्क्रीन पे दिखाई भी दे रही है। आ, बहुत से भक्तगण, असली में किसी भक्तगण ने वाकई किया कि या नहीं किया आपको, जहाँ पे आप भक्तगणों को बहुत सलाह देती हैं कि किस तरह से उन्हें दंगा भड़काना चाहिए, किस तरह से नफरत फैलानी चाहिए।
हाँ। एक्चुअली हाँ हाँ। एक्चुअली एनटीपीसी का जो, या फिर एनटीपीसी मेरी हेल्पलाइन है जिसका नाम है नेशनल ट्रोल प्रशिक्षण सेंटर। तो उसका आइडिया इसलिए आया था क्योंकि जब शुरुआत में मेरे वीडियोस थोड़ी बहुत चलने लग गए थे, वायरल हुए थे, तो जैसा कि सबको पता है एक बार सोशल मीडिया पे आपकी कोई भी चीज़ वायरल होती है तो ट्रोल्स का आना इज़ बहुत लाजमी है।
हम्म।
तो जितने भी आए थे, पर प्रेम बिल्कुल बरसता है।
मतलब उनका प्रेम बरसता ही है।
तो उनका जो प्रेम बरस रहा था वो बिल्कुल सिमिलर तरीके का प्रेम था, मतलब मेरे फेशियल फीचर्स पे कमेंट करते थे या फिर मेरे साइज पे कमेंट करते थे, मोटी है, चिंकी है, and so on and so forth, these racial slurs would be used. तो मैंने नोटिस करना शुरू किया कि बहुत सारे जो थे वो बिल्कुल सिमिलर लाइंस में जाते थे।
मतलब कट पेस्ट टाइप तो नहीं, मतलब आप ऐसा वो भक्तगण के एंकर्स वाला तो नहीं बता रही हैं जो एक साथ ट्वीट करते हैं, सारे ट्वीट्स एक ही होते हैं comma full stop के साथ?
कट पेस्ट वाला ही है। हाँ। हाँ। In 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 fact in fact ये one of my lines is in it's in one of my lines in NTPC कि अच्छा आप टेंशन मत लीजिए, आप बस कॉपी पेस्ट कर लीजिए, आपको सोचने की जरूरत नहीं है। तो वो वैसा ही है, तो दे डोंट थिंक.
हम्म।
और उनका वो जो वही ना ट्रोलिंग का लाइन सिमिलर है। और यूजुअली हम देखते ही हैं कि किसी भी महिला को अटैक करने के लिए आप यही लाइंस यूज करते हैं, कैरेक्टर असैसिनेशन करते हैं, उनकी शक्ल पे कमेंट करते हैं।
हम्म हम्म।
अगर uh, मेरी तरह किसी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से हो तो हमारे फेस फेशियल फीचर्स पे रेसिस्ट कमेंट्स करते हैं, so on and so forth. तो मैंने सोचा कि कोई ना कोई तो बैठा होगा जो इनको बताता होगा कि यार ये तुम ये वाली लाइन लिखो या तुम ये वाली गाली दो, तो स्क्रिप्ट आती होगी इनके पास। And plus we all know about the copy paste वाला थिंग जो वो लोग सिमिलर सिमिलर चीजें हर जगह रिपोर्ट वो करते हैं।
हम्म। देश के चौदह ही नहीं ज़्यादा anchors हाँ।
Not just anchors, it's even the some celebrities,
No celebrities and the cabinet ministers cabinet ministers
cabinet ministers भी करते हैं, सेलिब्रिटीज करते हैं। एक बार तो ऐसा हुआ था कि उसमें तो लिखा हुआ था ना कि प्लीज प्लीज पोस्ट दिस, और तो जिस दोस्त ने कॉपी किया था उसमें ये भी आ गया था प्लीज पोस्ट दिस।
yes post this हाँ।
तो it was it it's like ridiculous. तो इसीलिए जैसा कि हम कहते हैं ना कि satire इस satire वो, वो चीज़ है जो बहुत इतनी ज़्यादा रिडिकुलस है, आप उस उस चीज़ से बनती है कि जो आपको सुनने में लगेगा कि बहुत रिडिकुलस है, लेकिन एक्चुअली में वो हो रहा है। And you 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 don't have to sometimes, Urvish भाई हैं, एक उर्विश कोठारी जी हैं जो वो भी satire करते हैं, वो गुजरात में जर्नलिस्ट हैं। हम लोग का अक्सर ये कहना है कि हम लोग को satire लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, we just need to observe around us और खुद ब खुद हो जाता है, खुद ब खुद लग जाता है कि अच्छा मतलब ऐसा तो हम लिख भी नहीं सकते थे, इतना इतना रिडिकुलस कुछ चीज होता है।
और फिर बिंदु शेरनी कहाँ से आया? ये जो अवतार है आपका नया आ, ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है हिंदू शेरनी बिंदु शेरनी।
हाँ। हाँ। एक्चुअली ये सवाल मुझसे आज तक किसी ने नहीं पूछा कि बिंदु शेरनी का नाम कहाँ से आया या फिर वो कैरेक्टर कहाँ से आया। आ, जब हम बिकॉज़ हम लोग सोशल मीडिया पे रहते हैं एंड एंड राइट विंग के कंटेंट को हमको देखना पड़ता है ना चाहते हुए भी, इन ऑर्डर टू रियलाइज कि किस तरीके का झूठ या किस तरीके का नैरेटिव वो लोग सेट कर रहे हैं। क्योंकि हमारा स्पेशली मेरा, मैं अपना पर्सनली आई वुड से मेरा गोल रहा है कि uh, एक उस नैरेटिव के अगेंस्ट एक ऑल्टरनेटिव नैरेटिव तैयार करके रखना, तैयार करके उसमें एडिशन करना, क्योंकि मुझे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लगती है कि समाज में एक ऑल्टरनेटिव नैरेटिव का होना जरूरी है जिसको यूथ, सोशल मीडिया का यूथ एक्सेस कर सके, क्योंकि हर कोई फोन पे ही है आज के डेट में। तो जब मैं ये सब देख रही थी तो एक एक मुझे बहुत बहुत ही आश्चर्यचकित करने वाला एक कॉन्सेप्ट ये लगा था कि जो राइट विंग में महिलाओं का होना, मुझे लगता है कि the entire right wing, the concept the उसमें द ग्रेट हिंदू राष्ट्र में भी औरत की कोई जगह नहीं हो सकती है।
हम्म। The great Hindustani. हाँ नहीं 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 वो नहीं नहीं वो जो एक आ, महिला है जिनके ऊपर एफआईआर भी हुआ सब कुछ ड्रामा हुआ गुजरात की द ग्रेट काजल।
हाँ। हाँ। हाँ <laughs> हाँ बिल्कुल एग्जैक्टली। तो the existence of women in the right wing मुझे बहुत आश्चर्यचकित करने लगता है, because the Hindu Rashtra does not have space for a woman. They have the role for a woman is a second class citizen. ठीक है?
हम्म।
तो और राइट विंग की आइडियोलॉजी में भी the role of a woman is a second class. आप माँ बनिए, आप घर पे रहिए, आपका जेंडर स्पेसिफिक रोल है, आप वो कीजिए, उसके बाहर हाँ आपको ज्यादा लड़के पैदा करने हैं, आपको माँ बनना है, and then this is the this is the role that you have, this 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 strict gender roles का जो डिवीजन है, I think the right wing follows that.
और अब तो ज़्यादा लड़के पैदा करिए।
और उसमें मुझे लगता है कि कोई भी सेल्फ रिस्पेक्टिंग महिला कैसे हो सकती है, like what kind of delusion are you suffering from that you you think of this. And then then I started looking at women's content of in the right wing, and mm. one name which one phrase which came up every single time is that I am a Hindu Sherni, I am a Hindu Sherni, I am a Hindu Sherni. I'm like, okay, ठीक है, तुम हिंदू शेरनी तो हम बिंदु शेरनी, because because that that was just there, वो नाम बस वहाँ पे था, because it's it's a play on this phrase Hindu Sherni, because um, you will you will you and and you also have to realize शेरनी जो होती है, शेरनी अपने परिवार में, अपने ट्राइब में सबसे ज्यादा काम करती है।
बिंदु
She is the one who does the hunting, she is the one who does the rearing of the kids, she is the one who does the protection and fighting.
हम्म हम्म।
शेर तो 22 घंटे सोता है ना, और लेकिन फिर भी वो शेर है, वो राजा है।
हाँ।
You will never get that get that place. You don't see the, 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 the it's right there. You don't see what is your role going to be if you are if you are calling yourself a Hindu Sherni. So मुझे लगता है कि वहां से वो जक्स्टापोजिशन से I chose the name, और फिर वो स्टिक कर गया कि हाँ बताइए हम हिंदू शेरनी, बिंदु शेरनी है, आपकी क्या मदद कर सकते हैं।
हम्म। अच्छा, ये एक आखिरी में मैं ये जानना चाहूंगी, जो तमाम भक्तगण भी देख रहे होंगे और मोहब्बत की दुकान वाले देख रहे होंगे, दोनों तरह की दुकानें हैं देश में इस समय।
वो तो ज्यादा ही देखते होंगे।
आ, कैसा रिस्पॉन्स रहा अभी तक की जो आपकी जर्नी है, उसमें आपको क्या लगता है और क्या फ्यूचर आप इस मीडियम का, इस satire का देखती हैं?
Um, few, अभी तक तो response has been extremely extremely humbling for me. मुझे कभी नहीं लगा था कि मैं uh, आपसे बात कर रही होंगी। पहली बात तो ये लाइक हम लोग न्यूज़ क्लिक घर पे बैठ के देखा करते थे, देखा करते हैं, अभी भी देखते हैं। I have met some wonderful people जो ऑलरेडी इस, uh, इस, इस not just in media but on ground also जो लोग काम कर रहे हैं, जो लोग वाकई में uh, ज़मीनी तौर पर एक चेंज लाने की कोशिश कर रहे हैं, बदलाव लाने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो have been inspiring to me. तो मुझे तो बहुत ज़्यादा एक जीवन को सोचने का, एक देखने का नज़रिया भी, because I am a very very cynical person. मुझे कहीं पे भी पॉजिटिविटी, <laughs> मतलब मुझे इस वक्त तो समाज में पॉजिटिविटी नहीं नज़र आती। मुझे लगता है कि नहीं, सब कुछ हम लोग रसातल में है, रसातल में ही जाएंगे। मेरा काम है बस करते रहो तो बस करते रहो। आपको uh, मतलब करना है तो अब this is this is the path that you have chosen, you can't just stay.
हम्म। मतलब मोहब्बत की दुकान का भविष्य दिख नहीं रहा आपको?
हाँ <laughs> नहीं, वो बात नहीं है, वो बात नहीं, वो it's a very hopeful thing. It's good that someone has hope and I am ready to back somebody who has hope, but मेरा खुद का नहीं है। मैं खुद से <laughs> uh, अगर देखती हूँ आसपास तो मुझे लगता है कि यार क्यों क्यों ही कर रहे हैं, क्यों ही इतनी लड़ाई, क्या है, मतलब कोई फायदा, कोई एंड वो तो नहीं दिख रहा। But I have met very very beautiful, very hopeful, very hard working people जिनसे मुझे इंस्पिरेशन मिला है। थोड़ा थोड़ा सिनिकल सिनिक सिनिसिज्म का जो पहाड़ है ना, उसमें वो दशरथ मांझी की तरह उसमें टनल खोदा जा रहा है, तो थोड़ा बहुत था खुदाई चलिए, थोड़ा बहुत Light at the end of the tunnel type का दिख रहा है so that's a good thing और uh, जहाँ तक मेरे अपने जर्नी की जर्नी की फ्यूचर की बात है मैं तो चाहूँगी कि ऐसी ऐसा समय आए जहाँ मेरा satire की ज़रूरत ना पड़े।
खो खोद रहे, खुदाई चल रही है। हम्म।
लेकिन समाज में इतनी सारी चीज़ें हैं इतनी सारी बुराइयाँ हैं इतने सारे चीज़ें हैं है satire रहेगा।
हाँ satire तो था satire है satire रहे, रहेगा।
आज के डेट में मुझे लग रहा है कि अभी फ़िलहाल मुझे एस्टेब्लिशमेंट बहुत ज़्यादा <laughs> बहुत ज़्यादा कंटेंट सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती वो खुद दे देते हैं।
हम्म। लेकिन मोदी जी से काफ़ी फ़ायदा है आपको ना मदद मिल जाती है काफ़ी।
जैसे कली वाला नहीं था जो वो जा रहे थे तो खाली फोल्डर लेके जा रहे थे। तो कौन करता है ऐसा? Like who does it like क्यों खाली फोल्डर आप क्यों लेके जा रहे हैं? किसी ने उसमें लिखा था कि वो डिजिटल फ़ाइल है। <laughs> Wonderful wonderful people on on social media भगवान ने भेजा है।
hmm हम्म भगवान ने भेजा है महिलाओं के उद्धार के लिए। तो हमारे आपके उद्धार के लिए है वंदन अधिनियम।
बिल्कुल अरे वंदन समिति। वंदन नारी वंदन अधिनियम हो रहा है ना तो उसमें मैंने लिखा था वंदन मत कीजिए जितना हक है उतना दीजिए बस।
हाँ हाँ।
बट एनीवे तो वो तो है ही वो तो हम तो चाहेंगे कि कभी satire की ज़रूरत ना पड़े लेकिन I am मतलब मेरा एंटी एस्टेब्लिशमेंटेरियन होने के अलावा भी there are certain बहुत सारी आइडियोलॉजीज होते हैं लाइफ में बहुत सारी आइडेंटिटी से इंसान बनता है। I am a feminist तो मुझे लगता है फेमिनिज्म का तो इशू कभी खत्म ही नहीं होगा देश में।
हम्म।
समाज में पेट्रियार्की है देश में है सब में है तो आ, हाँ और सेंगोल मनुस्मृति मनुस्मृति बनाई जा रही है मनुस्मृति खड़ी हो रही है तो मनुस्मृति के बारे में तो वो भी कर, वो है ना कि आप उसको एस्टेब्लिश कीजिए और वो कीजिए इंटरनलाइज कीजिए हिंदू शेरनिया बिंदु शेरनिया बोलती रहती है ये चीज़।
और संगोल युग है। <laughs> मनुस्मृति मनुस्मृति खड़ी हुई है। हम्म। हाँ।
तो because of that reason काफ़ी मसाला मिलता रहेगा मुझे लगता है आगे भी because I love my work हाँ काम में मस्ती है बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे करके।
काफ़ी मसाला मिलता रहेगा। तो you are enjoying your काम। काम में मस्ती काम में मस्ती है।
I wouldn't say I I particularly enjoy doing certain things because there are certain pieces when which I have to write जो मुझे बहुत ज़्यादा दर्द देता है फिर उसके बाद थेरेपी लगती है लाइन से <laughs> दो तीन दिन लगना पड़ता है और फिर इंटरनलाइजेशन होता है एक हफ़्ते तक फिर दोस्तों से बातचीत फिर जाके मन कहीं शांत होता है।
दर्द दे देते हैं।
बट उसके बाद भी आप धीरे अब शांत भी हो जाए ना किसी चीज़ को लेके तो आपको लगता है कि क्यों मतलब वो भी गिल्ट होता है ना कि क्यों शांत हो गया आपको तो गुस्सा रहना चाहिए था इस बात पर।
हम्म।
जैसे फॉर एग्जाम्पल manipur वाला इशू ही आप देखो ना आज भी तो manipur में वही सिचुएशन है ना it hasn't changed every single day कोई कहीं चार कुकी लोग मर गए कहीं दो मैते लोग मर गए it's still there नेशनल सिनेरियो से कंप्लीटली मीडिया से कंप्लीटली गायब है।
हम्म हम्म हम्म। hmm. और नेशनल सिनेरियो से गायब है मीडिया से गायब है। हम्म।
So all of this things ये और फिर आप सोचते हो मणि, जब manipur का वो जो हीनस किस्सा हुआ था जो नग्न परेड वाला हिस्सा हुआ था uh, किस्सा हुआ था उसमें बहुत ज़्यादा मैं डिस्टर्ब हो गई थी। और फिर वट जो भी मैंने पीस लिखा था उस समय में वो लिखने में बहुत दुख होता है दर्द होता है।
बहुत दुख हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो uh, वो उसके बाद लेकिन अब जैसे चीज़ें चेंज हो गई हैं तो अब मुझे शायद उतना दर्द नहीं हो रहा तो मुझे इस बात का गिल्ट भी है कि क्यों नहीं हो रहा। तो you see where it comes from कहाँ से कहाँ ज़रूरत पड़ती है थेरेपी की कि भैया क्या हो रहा है दिमाग में क्या चल रहा है।
hmm hmm hmm.
बट हाँ it's it the work is personally it is fulfilling for me क्योंकि इसी वजह से शुरू किया था क्योंकि मन में बहुत सारी बातें थी जो कहनी थी और जो जिस जो कुछ हम फिजिकली नहीं कर पा रहे थे अपने आप से फिजिकली ऑन फ़ील्ड ग्राउंड में जाकर कोई चेंज नहीं कर पा रहे थे तो इस बात का एक मलाल था जिसको मुझे लगता है कि हटाने के लिए हाँ क्रिएटिव क्रिएट वही एक्चुअली क्रिएटिव अभिव्यक्ति is the word for it कि for what I what I do but उससे जैसे हम ना कारवां बनता चला गया, लोग मिलते चले गए तो अब बहुत ज़्यादा बहुत प्यार मिला है, बहुत लोगों से उत्साह मिला है, इंस्पिरेशन मिला है, so it's been a good thing.
इस यह यह क्रिएटिव अभिव्यक्ति मिली। हम्म हम्म। चलिए तो आपके तीन अवतार देखे हैं और हम सोचते हैं कि आने वाले दिनों में संगोल युग है, मनुस्मृति दौर है, कुछ और अवतार लेने पड़े तो
In fact yes in in fact एक एक अवतार अभी आ रहा है, मैं बताऊँगी नहीं, लेकिन अभी आ रहा है तो मुझे लग रहा है कि उसमें आ, <laughs> उसमें थोड़ा सा हलचल, सस्पेंस है और हलचल भी होने वाली है बिकॉज आई वाज थिंकिंग कि क्या कर सकते हैं और कुछ आ, तो अभी कुछ आ रहा है, थोड़ी और खल, थोड़ी और खलबली।
सस्पेंस है। हम्म थोड़ी और खलबली। बहुत बहुत शुक्रिया न्यूज़ क्लिक से बात करने।
Thank you so much, thank you so much, thank you everyone, thank you, it was wonderful.
Thank you.